नमस्कार दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं सुप्रिम कोट के उश निड़े के बारे में जो संबंदित है नेगोशेबल इंस्टुमेंट्स एक्ट यानि कि परक्राम में लिखत अधिनियम की धारा 149 से जैसा कि उपर आप देख पा रहे होंगे कि भले ही चेक की डि होगा हैंड राइटिंग एक्सपर्ट की रिपोर्ट धारा 149 एक्ट के तहत अनुमान को खंडन नहीं कर सकती सुप्रिम कोट का ऐसा मानना है नमस्कार स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल लीगल एडवाइजर एम में जहां हम सभी लोग सभी रिसेंट लीगल अपडेट्स और लॉज के संदर में चेर्चा करते हैं उसी करम में सुप्रिम कोट की इस महत्वपूर्ण जज्जिमेंट के साथ आज हम लोग जुड़े हुए हैं आप से रिक्वेस्ट है कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवस्य करिए लाइक करिए और अधिक से अधिक लोगों तक जानकारी पहुँचे इसलिए सेर भी अवश्य करिए आईए देखते हैं कि मामला क्या था और क्या फाइनल डिरेक्शन है सूप्रिम कोट ने कहा कि भले ही चेक में विबरंड ड्राअर द्वारा नहीं बलकि किसी अन्य ब्यक्ति द्वारा भरा गया हूँ चेक के लिए ड्राअर ही उत्तरदाई है Drar का मतलब ये होता है कि जिसके खाते से वो चेक है मतलब जिसके खाते से पैसा निकलना है वो Drar है जो चेक पे हंस्ताक्षर करता है जिसका खाता है Justice D.Y. चंदचूर और Justice A.S. बुपन्ना की पीट ने कहा कि चेक पर हंस्ताक्षर करने पर जो धारना पैदा होती है उसका खंडन केवल हैंडराइटिंग एक्सपर्ट की रिपोर्ट से नहीं किया जा सकता है इस मामले में दिल्ली हाई कोट ने चेक बाउंस मामले में यह निर्दायत करने के लिए handwriting expert को निक्त की अनुमती दी थी कि चेक में भरे गए विबरान आरोपी के थे या नहीं ट्रायल जज ने आरोपी की ओर से दायर आबेदन को खारिज कर दिया था जिसमें सरकारी handwriting expert दोरा चेक की जाँच नमुना हस्ताक्षर और आरोपी की लिफखावट की जाँच की मांग की गई थी उनकी अपील को स्विकार करते हुए हाई कोट ने विबादित राइटिंग की जाँच के लिए एक हैन राइटिंग expert को निक्त करने के अनुमती दी अपील में धारा 149 N.I. Act का जिक्र करते हुए सुप्रेम कोट के पीट ने कहा कि एक डायर जो एक चेक पर हताक्षर करता है और उसे पेए को सौपता है पेए यानि कि जो प्राप्त करने वाला है उसे तब तक उत्तरदाई माना जाता है जब तक कि किसी रिण के भुकतान के लिए किसी दायत के निर्भन में चेक जारी करने के अनुमान को खारिज करने के लिए डायर सबूत पेश्ट नहीं करता है अपील के अनुमत देते हुए पीट ने आगे कहा अपने द्वारा हस्ताक्षरी चेक सौपने वाला डार तब तक उत्तरदाई होता है जब तक कि परेक्षन में साक्ष जोड कर यें साबित नहीं किया जाता कि चेक किसी रिण या दायत्व के निर्भर में नहीं था प्रतिवादी ने चेक में विवरण भरा था या नहीं इस पर हैंड राइटिंग एक्सपर्ट का सबूत उस उद्देश को निर्धारित करने के लिए महत्वेहीन होगा जिसके लिए चेक सौपा गया था इसलिए हैंड राइटिंग एक्सपर्ट के साक्ष को जोड़ने के लिए आवेदन के अनमती देने से कोई उद्देश पूरा नहीं होता है केस का नाम था औरियंटल बैंक अफ कामर्स बनाम प्रबूत कुमार तेवर C.R.A. 1260-2022 अगर इस मामले के डिसकुशन में जाएं तो निसकर्स यही निगलता है कि जो चेक जारी करता ब्यक्ति है उसने अगर चेक पर सिगनेचर कर दिये हैं और उसने चेक पर रास ही नहीं भरी है प्रleeck को पूरा मतलब फिल नहीं किया है। उसमें अव्य स्का नए उनकों नहीं भरा है। तो इसका मतलब यह हो गया कि वह उसके लिए जिम्मेदाहलै। अब अगर वह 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 चेक किसी दूसरे को देते हैं और वह 500 Amp ड्राइर ही जिम्मेदार है चाहे हैंड राइटरिंग एक्सपर्ट की मदस्ते यह थाबित कर दिया जाए कि दोनों राइटिंग मिस्मैच्ड है एमाउंट की जो रासी है वो किसी और ने भरी है और सिगनेचर किसी और के है फिर भी जो दाइत तो है यह जगनेचर करें manif Barn breakupcake जिस्ने जिसके नाम से है उसी का ही होगा अर्थात वह उतने दाइत तोसे बच नहीं चूए यह करकर के कि सिगनेचर किसी और के है और Taylor जो लिखावट है वो किसी और की नियाह जानकारी आपको होनी चाहिए आगे अनने जानकारियों के साथ आप से जुड़ेंगी तब तक के लिए बिदा दीजिये नमस्ते